नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती संस्कृति PCS प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि bpsc प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम लोग पिछले एक वर्ष के current affairs का रिवीजन कर रहे हैं। लेक्चर नंबर 73 तक पहुंच चुके हैं। प्रत्येक दिन हम लोग 10 टॉपिक लाते हैं और 10 टॉपिक से 10 क्वेश्चन तैयार करते हैं। आज लेक्चर नंबर 73 तक हम आ चुके हैं। एक चीज सबसे पहले आपके लिए एक सूचना है कि दिवाली पर एक ऑफर दिया जा रहा है संस्कृति आईएएस के द्वारा। देखिए, ऑफर की वैधता पर सबसे पहले ध्यान दीजिएगा। 26 अक्टूबर से 2 नवंबर तक ही ये वैलिड है, तो समय बेहद सीमित है, इसलिए आपको जल्दी इसका उपयोग करना होगा यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो। 75% तक का भारी छूट दिया जा रहा है। यूपीएससी के फाउंडेशन कोर्स में 50% तक का छूट देने के बाद केवल ये 60,000 में उपलब्ध है। वहीं इसमें देखेंगे तो सीसेट कोर्स जो है बिल्कुल निःशुल्क आपको उपलब्ध कराया जा रहा है। यूपी PCS फाउंडेशन कोर्स की बात करें तो 70% तक का आपको छूट दिया जा रहा है और फिलहाल ये केवल 1 लाख का कोर्स 30,000 में आपके लिए उपलब्ध है। यहां पर देखिए, online live pen drive DLP courses के तहत ये दिया जा रहा है और यूपीएससी के कोर्सेज यहां पर अन्य कोर्सेज शामिल हैं, pcs कोर्सेज यहां पर है। bihar के लिए पढ़ने वाले लोग जो है bpsc फाउंडेशन कोर्स यहां पर दिया गया है। फाउंडेशन कोर्स का तात्पर्य हो जाता है कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही सेगमेंट इसमें आपको पूरा कराया जाएगा। यदि इन सभी विषय पर विस्तृत जानकारी चाहिए, कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है nine triple five one two four one two four या फिर संस्कृति I S dot com पर विजिट करके अधिक जानकारी लीजिए, संतुष्ट हो जाइए, फिर नामांकन करा लीजिए। चलिए, अब एक प्रश्न जो प्रत्येक दिन मैं आप लोग को दिया करता हूं, सबसे पहले उस पर चलते हैं, उस प्रश्न को देख लीजिए। भारतीय कला में स्तूप, चैत्य और विहार का निर्माण निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? पहले भी बता चुका हूं कि ऐसे प्रश्न हम पीवाईक्यू से लाते हैं, यानी कि bpsc ने इस प्रश्न को पूछा हुआ है। तो पहले आप इसका जवाब देंगे, फिर आप आगे चलेंगे आज के लेक्चर पे। अब चलते हैं पहले टॉपिक की तरफ। पहला टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको सीधा आप 5 स्टार लगा दीजिए क्योंकि bihar में बेहद चर्चा का विषय रहा है बापू टावर को लेकर के। बापू टावर का लोकार्पण कब किया गया, यहां पर तारीख पूछा गया है। उद्देश्य है कि ठीक है आपको एक डेट बता दिया जाए, लेकिन इस संबंध में पूरी जानकारी लीजिए, मैंने पहले भी इसके विषय में बताया है। देखिए, इसका लोकार्पण जो है 2 अक्टूबर यानी कि गांधी जी के जयंती के दिन, गांधी जयंती को किया गया था 2 अक्टूबर 2024। तो याद रखने के लिए बेहद अच्छा यह है कि आप ध्यान रखिएगा कि भारत का एक राष्ट्रीय पर्व गांधी जयंती के दिन किया गया। यह भारत का सबसे ऊंचा महात्मा गांधी को समर्पित टावर है, ध्यान रखिएगा।
मैं ये नहीं कह रहा हूं कि bihar का, ये भारत का सबसे ऊंचा महात्मा गांधी को समर्पित एक टावर है। इसमें क्या है, एक तरह से एग्जीबिशन लगा हुआ है, गांधी जी का पूरा जीवन वृत्तांत लिखा हुआ है उसमें। और एक तरह से देखेंगे कि जो आजकल लेजर लाइटिंग के द्वारा साइंटिफिक वे से प्रेजेंट किया जाता है, स्क्रीन के द्वारा दिखाया जाता है, तो बेहद आधुनिक तरीके से सारी चीजें पेश किया गया है। जैसे दिल्ली में प्राइम मिनिस्टर म्यूजियम बना है, ठीक उसी के तर्ज पर ऐसा किया गया है। ये देखेंगे, इस तस्वीर में आपको चीजें यहाँ पर दिखेगा भी। चलिए दूसरे टॉपिक पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य ने अपने सभी ग्राम पंचायत भवन में बैंक या डाकघर शाखा खोलने की घोषणा कर दी है? ये bihar के द्वारा ही हुआ है। तो देखिए एक बात तो आपको ध्यान होगा, यहाँ पर तो आप जवाब तुरंत दे लेंगे क्योंकि bpsc का ही हम current affairs कर रहे हैं। लेकिन जब डेढ़ सौ क्वेश्चन वहां पूछने पूछा जाएगा कयामत के दिन में आपको, जिस दिन प्रारंभिक परीक्षा होगा, तो आप उस समय नहीं समझ पाएंगे कि bihar से संबंधित है या नहीं। लेकिन ये टॉपिक bihar से है और इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ग्राम पंचायत से संबंधित कहीं भी प्रश्न आए उसको पढ़िए। bihar ने अपने सभी ग्राम पंचायत भवन में बैंक या डाकघर शाखा खोलने की घोषणा कर दी है। थ्री स्टार इसको कम से कम लगा दीजिए इस टॉपिक को। तो जवाब इसका bihar हो गया। आगे बढ़ जाते हैं। भारतीय न्याय संहिता के तहत सजा दिलाने में देश का पहला जिला कौन है? चार डिस्ट्रिक्ट यहां पर लिखा हुआ है। देखिए सारण जो है वह चर्चा में आया है और सारण bihar का ही एक जिला है, ठीक है, इसीलिए यह इंपॉर्टेंट है, थ्री स्टार लगा लीजिए। न्यायिक प्रणाली में सुधार को लेकर के लंबे समय से बात किया जाता रहा, उसी के तहत देखेंगे तो सारण भारतीय न्याय संहिता के तहत जो सजा दिला दिया जाता है उसमें देश में पहले नंबर पर यह आया है। चलिए, एशिया के सबसे बड़ी इथेनॉल फैक्ट्री भारत के किस जिले में लगाई जा रही है? ध्यान रखिएगा, यहाँ ये नहीं पूछा गया bihar, यहाँ भारत पूछा है, तो इस बात को ध्यान में आपको रखना है। देखिए एशिया की सबसे, और यहाँ भारत भी नहीं पूछा गया है, एशिया ध्यान देना है ना, फोर स्टार लगा लीजिए। इथेनॉल की चर्चा आजकल कहीं भी आए तो उसको ध्यान से पढ़िए, काफी चर्चित ये मुद्दा है। एशिया की सबसे बड़ी इथेनॉल फैक्ट्री bihar में ही एक डिस्ट्रिक्ट है जमुई, ठीक है, तो जमुई में झारखंड के करीब पड़ता है, तो जमुई में ये किया जा रहा है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है इथेनॉल को लेकर के। जनवरी 2024 में नीति आयोग द्वारा जारी एक चर्चा पत्र के अनुसार पिछले नौ वर्षों में bihar के कितने लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले हैं? इंपॉर्टेंट है, फोर स्टार। नीति आयोग के द्वारा कोई भी सूचना, सूचकांक वगैरह रिपोर्ट जारी किया जाता है उसको थोड़ा ढंग से पढ़िए क्योंकि वो जरूरी होता है, आता है प्रश्न। जनवरी 2024 में दरअसल नीति आयोग ने के द्वारा एक चर्चा पत्र जारी किया गया था, उसके अनुसार नौ वर्ष का, पिछले नौ वर्ष का देखेंगे तो जनवरी 2024 में हुआ, तो उससे पीछे नौ वर्ष आप चले जाइए, लगभग 2015 से शुरुआत कर लीजिए इसका, तो नौ वर्षों में कहा गया कि bihar से तीन दशमलव सात सात करोड़ लोग जो है वह बहुआयामी गरीबी से बाहर निकल गए हैं? तो जवाब आप देखिए 3.77 सीआर आपको ए में दिख रहा है, जरूरी है इसको ध्यान रखिएगा। नीति आयोग के विषय में थोड़ा पढ़ लीजिएगा क्योंकि वहां से प्रश्न आएंगे। निम्नलिखित में से किस राज्य ने अपने सभी दुधारू पशुओं का बीमा कराने का निर्णय लिया है? जाहिर सी बात है bihar कर रहे हैं तो आप जवाब bihar दे ही देंगे, तो सही जवाब है, ध्यान रखिएगा बस एग्जाम के दिन इस बात को। bihar राज्य ने अपने सभी दुधारू पशुओं का बीमा कराने का निर्णय लिया है। अब एक बात ध्यान रखिएगा, एक प्रश्न में आपसे ये गलती करवाया जा सकता है विकल्प में देकर के कि दे दिया जाए सभी जानवरों का बीमा, ध्यान देना है सभी जानवरों का नहीं है, क्योंकि वहां जब देगा सभी जानवर और दुधारू पशु तो आप कहेंगे अच्छा सभी जानवर का जो है वह ज्यादा बड़ा एरिया को लेता है, तो यही सही जवाब होगा, बल्कि ये गलत है, केवल दुधारू पशु को लेकर के चर्चा किया गया है, ठीक है, तो इस बात को ध्यान देना। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस नगर निगम ने पहली डिजिटल करेंसी जारी की है? बहुत इंपॉर्टेंट, फाइव स्टार है ना, बल्कि फाइव स्टार प्लस लगा दीजिए इसको। ये टॉपिक मान के चलिए कि बहुत चर्चा में है और आ सकता है। और ये किसके द्वारा हुआ है? मैंने पहले भी एक दिन हिंट दिया था कि कोई भी बहुत यूनिक काम होता है bihar के संदर्भ में, विकल्प में देखिएगा कि किस नगर निगम की चर्चा किया गया है। बक्सर, पटना, भागलपुर, दरभंगा, चारों तो bihar का ही है। तो अगर bihar के किसी नगर निगम की चर्चा करें तो आंख मूंद कर बहुत यूनिक काम हुआ है तो पटना नगर निगम के पास जाइएगा, क्योंकि फंड वगैरह इसी के पास है, पटना नगर निगम के पास, बाकी के पास इतना है ही नहीं, तो किया ही नहीं जा सकता है। तो पटना नगर निगम ने पहली डिजिटल करेंसी जो है वह जारी कर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के पहले वन हेल्थ लैब का उद्घाटन bihar के किस जिले में किया गया है? bihar के किस जिले में? और ध्यान देना है क्या पूछा गया है, भारत के पहले। तो देखिए इसकी महत्व आप समझ में आ गया अब आपको क्या है, फोर स्टार इसको दे दीजिए। पटना, बेगूसराय, भागलपुर, मुजफ्फरपुर। तो एक बात तो समझ में आ गया, bihar का ही कोई डिस्ट्रिक्ट है तभी तो चारों जो है वह bihar से संबंधित है। देखिए भारत के पहले वन हेल्थ लैब का उद्घाटन जो है bihar के, आप कह सकते हैं गंगा नदी के उत्तर में, उत्तरी मैदान में एक जिला स्थित है, वहां पर किया गया। अब उत्तरी मैदान में आप देखेंगे तो मुजफ्फरपुर भी आपको दिखेगा, हालांकि और इसमें बेगूसराय और भागलपुर निश्चित तौर पर मिथिला का हिस्सा पड़ जाता है, पर वहां नहीं है, ये मुजफ्फरपुर में है ये, ठीक है एकदम। तो ये ध्यान रखिए गंगा के उत्तर में। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। भारत का पहला tissue culture lab, tissue culture lab कहां बनाया जा रहा है? क्योंकि ये पहला यहां पर आ गया और भारत का आ गया, bihar का भी नहीं, भारत का, इसलिए इसको फाइव स्टार दीजिए। जब भी कोई पहली बार चीजें होता है तो उस पर bpsc लगातार प्रश्न पूछती है। देखिए भारत का जो पहला टिश्यू कल्चर लैब है वह टीएनबी कॉलेज भागलपुर में बनाया गया है। कहां पर बनाया गया है? तो टीएनबी कॉलेज भागलपुर, ऐसा नहीं कि जेएनयू आईआईटी वगैरह सोच लीजिएगा, ये सब गलत है। टीएनबी कॉलेज भागलपुर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मार्च 2024 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार किस देश के दौरे पर गए थे? संभावना कम रहता है ऐसे प्रश्न पूछे जाने का, लेकिन ध्यान दीजिए भारत के प्रधानमंत्री का दौरा नहीं पूछा जा रहा है, मुख्यमंत्री का दौरा, और ऐसे प्रश्न आते हैं, इसलिए अगर ऐसे प्रश्न गलत हो जाएंगे तो बहुत गड़बड़ हो जाएगा, तो याद रखना है।
अब नीतीश कुमार किस देश के दौरा पर गए थे, आपको ध्यान होना चाहिए। मार्च 2024 में नीतीश कुमार जो है वह ब्रिटेन के दौरा पर गए थे, इंग्लैंड गए थे, ठीक है। तो ये बी विकल्प ध्यान रखिएगा। यह भी ध्यान रखना है कि कोई जैसे विदेश मंत्री हैं या जैसे कि मान लीजिए वित्त मंत्री हैं, किस देश में जाती हैं, कहाँ किस मीटिंग में शामिल होने जाती है, ये सभी फैक्ट ध्यान रखिएगा, क्योंकि वहां से प्रश्न आपको पूछे जाएंगे, ठीक है। इसका जवाब कमेंट बॉक्स में आपको लिख करके देना है। तो कुल मिलाकर के आज भी हमने दस टॉपिक जो है वह तैयार कर लिया है और अच्छे से तैयारी करते रहिए। संभावना है कि तेरह दिसंबर को ही एग्जाम हो जाए तो आपका तब तक सब कुछ तैयार हो जाएगा। अपना बेहद ख्याल रखिए, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू.